बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel the best nurse. Dear students, जैसा कि आपको पता है कि 28 डी एच क्यूज़ में bsnursing के एडमिशन शुरू हो चुके हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पूछते हैं कि क्या हम फ़िज़िकल अप्लाई कर सकते हैं या Online अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट को कौन से डी एच क्यूज़ में अप्लाई करना चाहिए, और सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि जो मेडिकल सर्टिफिकेट है क्या वो ओरिजिनल होने चाहिए या उसकी फ़ोटो कॉपी, तो वो कैसे बनवाएँ। इन तमाम बातों को हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। इसके अलावा अगर आपने मुझसे नर्सिंग से मुतालिक कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे इंस्टा और एफ बी पे डीएम करके कुछ भी पूछ सकते हैं। डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एडमिशन प्रोसेस शुरू हो चुका है, जिसकी लास्ट डेट 25 मई है, जो कि आप जानते हैं कि 15 अप्रैल को एडमिशन शुरू हुए थे, जिसकी लास्ट डेट थी 30 अप्रैल, लेकिन ड्यू टू डीजीएन रिटायरमेंट तो ये प्रोसेस थोड़ा एक्सटेंड और डिले हो गया, जिसकी वजह से अब 25 मई है। ये बात अपने जहन में रखें। इसके अलावा स्टूडेंट कहते हैं कि अब लॉकडाउन हो गया है तो क्या हम फिज़िकली अप्लाई कर सकते हैं या Online अप्लाई कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अभी Online का कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अभी सिर्फ़ और सिर्फ आप फिज़िकली जाकर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी लॉकडाउन है। लेकिन फिर भी अभी तक कॉलेजेस की तरफ से ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आई कि आप Online अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि आपको ख़ुद जाना पड़ेगा, ख़ुद प्रॉस्पेक्टस लेना पड़ेगा और ख़ुद अपना सब कुछ सबमिट कराना पड़ेगा। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट जिस भी डी एच क्यू में अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें जाना पड़ेगा, अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स उनको सबमिट कराने पड़ेंगे। एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि डिफरेंट जो एरियाज़ के डिफरेंट डी एच क्यूज़ जिनके करीब हैं वो एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करके एक दूसरे से एडमिशन फॉर्म मंगवा सकते हैं, लेकिन ये तमाम स्टूडेंट के लिए पॉसिबल नहीं है, आपको ख़ुद जाना पड़ेगा। क्या पता नेक्स्ट जो है वो डी एच क्यूज़ की पॉलिसी आ जाए कि आप Online अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अभी तक आप अप्लाई नहीं कर सकते, आपको फिज़िकली ख़ुद जाना पड़ेगा, सब कुछ अपने एडमिशन फॉर्म खुद सबमिट कराना पड़ेगा। बात को अपने जहन में रख लें। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए जो कि स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा कंफ्यूज कर रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि matric FSc result card, character certificate, domicile copy, ID card, B form copy, pictures 3 और ओरिजिनल मेडिकल fitness होना लाजमी है। अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट की। मेडिकल fitness जो आप बनवाएंगे वो मेंशन किया हुआ है कि वो ओरिजिनल हो। तो बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि हमने एक से ज़्यादा डी एच क्यूज़ में अप्लाई करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आप जिस भी डॉक्टर के पास जाएंगे आप ना सिर्फ उनसे एक बनवाएं बल्कि 2-3 मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लें, वो ईज़िली बन जाती है, इससे कोई मसला नहीं होता। लेकिन ये है कि आप इसकी फ़ोटो कॉपी नहीं लगा सकते क्योंकि ये आपकी ओरिजिनल मेडिकल fitness सर्टिफिकेट होगी कि आप मेडिकली फ़िट हैं bsnursing में अप्लाई करने के लिए, जो कि बहुत ज़रूरी है।
ये ना हो आप फ़ोटो कॉपी लगा दें और वो आपको मेडिकली अनफिट कर दें, क्योंकि आपने उनको रूल्स को फॉलो नहीं किया। तो सही बात ये है कि आप कोई भी उनको ऑब्जेक्शन ना दें और उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स दिए आप उसको मुकम्मल तौर पर फॉलो करें। इसके अलावा डियर स्टूडेंट जो सबसे मैंडेटरी चीज़ है वो ये है कि आपका पंजाब डोमिसाइल होना ज़रूरी है। स्टूडेंट मुझसे कह रहे थे कि हमारा डोमिसाइल नहीं बना हुआ, ये बिल्कुल बहुत मैंडेटरी है, आपका डोमिसाइल बना होना चाहिए। अगर नहीं बना हुआ तो आप अर्जेंट बेसिस पे अपना बनवा लें, क्योंकि इसके बगैर आपका एडमिशन नहीं होगा। इससे पता चलेगा कि आप पंजाब प्रोविंस के हैं और आप किसी भी डीएचक्यू में अप्लाई कर सकते हैं, जो कि ट्वेंटी एट डी एच क्यूज़ हैं। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स आप मुझसे पूछ रहे थे कि करेक्टर सर्टिफिकेट्स अभी क्योंकि कॉलेजेस बंद हैं तो कोशिश करें कि अपने क्लर्क से, अपने कॉलेजेस से कांटेक्ट करें कि हमें लाजमी चाहिए। और इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स ने मार्क्स इम्प्रूव किए हैं तो उनको भी मसला हो रहा है, तो उनको चाहिए कि वो न्यू करेक्टर सर्टिफिकेट बनवाएँ, पुराने के साथ ना जाएँ क्योंकि उनके शायद मार्क्स उससे भी इंक्लूड हो सकते हैं। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि bsnursing में जो स्कॉलरशिप दी जाती है वो thirty one thousand four seventy per month है और ये इंक्रीज़ भी बजट के साथ होती रहती है। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मुझसे पूछते हैं कि कौन से डीएचक्यू की डिग्री प्रेफरेबल है, कौन से डीएचक्यू में अप्लाई करना चाहिए, कौन से का कितना मेरिट है। तो डियर स्टूडेंट्स अभी हाल ही में इन ट्वेंटी एट डी एच क्यूज़ को अपग्रेड करके नर्सिंग कॉलेज का दर्जा दिया गया है। तो अभी हम बिल्कुल भी कुछ नहीं कह सकते कि किस डीएचक्यू का मेरिट कितना जाएगा और कौन सा प्रेफरेबल है। नेक्स्ट जब इनकी मेरिट लिस्ट बनेगी नेक्स्ट ईयर के लिए हम कह सकते हैं कि कौन सा बेटर है या कौन सा प्रेफरेबल है। लेकिन अभी जो स्टूडेंट्स के कम मार्क्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करें, जिनके ज़्यादा हैं नाइन एटी अबव हैं उनको चाहिए वो एक या दो में अप्लाई कर दें, इंशाल्लाह उनका इजीली हो जाएगा। अगर इनका कंपैरिजन किया जाए टीचिंग हॉस्पिटल से तो डियर स्टूडेंट्स आपका स्टाइपेंड बिल्कुल सेम होगा, डिग्री बिल्कुल सेम होगी, स्टडी भी बिल्कुल सेम होगी, क्योंकि बुक्स बिल्कुल सेम होंगी, स्टडी आपने खुद करनी है। आपको कोशिश तो की जाएगी कि उनको हर डीएचक्यू में अच्छे से अच्छे टीचर स्टूडेंट्स को दिए जाएं। इसके अलावा स्टूडेंट्स मैंने आपको डिटेल बता दी है कि अभी सिर्फ़ और सिर्फ फ़िज़िकली आपको जाना पड़ेगा। तो जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दे दी है और एक्सप्लेन भी कर दिया, अपनी पिछली वीडियोस में भी मैंने सारा एक्सप्लेन कर दिया है, तो आपके वो होना ज़रूरी है। कोई भी मिस्टेक करने से आपका एडमिशन रुक सकता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स खुद ना जाएं, उनके घर से कोई चला जाए तो भी उनके जो डॉक्यूमेंट्स है वो इजीली सबमिट हो जाएंगे, इसका मसला नहीं है, लेकिन फ़िज़िकली जाना ज़रूरी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।